नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं कि कैसे सुशांत सिंह राजपूत केस में कातिलों की तलाश में दोस्तों CBI की टीम जुट चुकी है और CBI की टीम को अभी तक कई सारे बड़े सबूत भी मिल चुके हैं। जी हां, बहुत ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा। इसे देखने के बाद आपको पता चलने वाला है कि CBI की टीम सुशांत सिंह राजपूत के कातिलों की तलाश में दोस्तों अब बहुत आगे जा चुकी है और कहा यह जा रहा है कि अब सुशांत सिंह राजपूत का जो केस है वो बहुत ही जल्द सुलझने वाला है, इसलिए आप सभी हमारी वीडियो को अंत तक देखिएगा। जी हाँ, आपको बता दें सुशांत सिंह राजपूत के साथ जो कुछ भी हुआ दोस्तों, उसमें कातिलों ने बहुत ही सावधानी तरीके से और बहुत ही शातिर तरीके से सुशांत सिंह राजपूत को खत्म करने के लिए इस कांड को अंजाम दिया है। लेकिन जो कातिल हैं वो बच नहीं पाएंगे क्योंकि लगातार CBI की टीम सुशांत सिंह राजपूत केस की छानबीन कर रही है। लेकिन इसी बीच में आपको बता दूं, CBI की टीम के हाथ में एक ऐसा बड़ा क्लू लगा है जिसे देखने के बाद CBI की टीम बहुत ज़्यादा खुश तो नजर आ ही रही है, साथ ही साथ ऐसा लग रहा है कि CBI की टीम अब सामने आकर के सुशांत सिंह राजपूत केस में ये बताने वाली है कि सुशांत के कातिल कौन थे, क्योंकि CBI की टीम बहुत लंबे अरसे से इस केस को सुलझा रही है और ऐसे में CBI के हाथ पूरी तरह से खाली भी नहीं है। CBI को अभी तक बहुत सारे सबूत मिले हैं जिसके आधार पर अब CBI की टीम इस केस की छानबीन कर सकती है और CBI की टीम ये बता सकती है कि सुशांत सिंह राजपूत के साथ क्या हुआ था। CBI की इस जांच को लेकर फैंस बहुत ज़्यादा उत्साहित हैं। फैंस को लग रहा है कि सुशांत सिंह राजपूत का अगर कातिल सामने आता है तो उसको सख्त से सख्त सजा होनी चाहिए, उसको वैसी ही सजा होनी चाहिए जिस तरह से उन्होंने सुशांत सिंह राजपूत को ख़त्म किया है। साथ ही फैंस ये भी जानना चाहते हैं कि सुशांत सिंह राजपूत को कितने लोगों ने मिलकर और फिर ख़त्म किया होगा, क्योंकि सुशांत सिंह राजपूत को ख़त्म करने वाला कोई एक या दो इंसान नहीं होंगे, बल्कि कम से कम चार लोग आए होंगे और तभी उन्होंने सुशांत सिंह राजपूत को दबोचा होगा, सुशांत के गले को दबाया होगा और उसके बाद सुशांत सिंह राजपूत की उन्होंने जान ली होगी। तो आने वाले दिनों में CBI की टीम बहुत ही जल्द सुशांत सिंह राजपूत के केस को सुलझाने वाली है और सुशांत सिंह राजपूत के फैंस को एक बहुत बड़ा न्याय मिलने जा रहा है। तो यही था वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, इसे और लोगों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।